हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Doubtnut के स्पेशल अनाउंसमेंट में। जी हां बच्चों, आप सभी को मालूम है कि सीबीएसई बोर्ड ने आपके टेंथ क्लास यानी कि टर्म वन का जो रिजल्ट है वो आपका डिक्लेयर कर दिया है। जी हां बच्चों, और इस बार थोड़ा सा रिजल्ट डिफरेंट मैनर में आया है। हर बार क्या होता था कि बोर्ड्स एग्जाम के जो रिजल्ट होते थे वो ऑनलाइन उनकी वेबसाइट पर अपलोड होते थे और वहां से आप अपने रिजल्ट को देखते थे। लेकिन इस बार थोड़ा सा डिफरेंट ये हुआ कि पहली बार तो टर्म वन और टर्म टू दो बार एग्जाम हो रहे हैं, तो टर्म वन का रिजल्ट अभी आपका आया है और स्कूल को मार्क्स शेयर कर दिए गए हैं, यानी कि आपको जो रिजल्ट मिलने वाला है, आपको जो मार्कशीट मिलेगी वो आपको स्कूल से मिलेगी, है ना। यानी कि स्कूल आपकी मार्कशीट को बना करके शेयर करेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि सीबीएसई ने केवल आपके टर्म वन में 40 में आपने कितने मार्क्स अचीव करे, सिर्फ यानी कि ओएमआर सीट पर आपने जो भी आंसर किए थे उनके बेसिस पर मार्क्स शेयर करे ना, तो उसमें आपके प्रैक्टिकल के मार्क्स इन्वॉल्व हैं, यानी कि और कोई भी मार्क्स वहां पर इन्वॉल्व नहीं है, ना ही कोई इंटरनल मार्क्स। तो मतलब कि 40 में से आपको कितने मार्क्स मिले ये सीबीएसई ने स्कूल्स को दे दिया है, बाकी सारा काम स्कूल्स को करना है। तो हो सकता है कि कुछ स्कूल्स ने आपकी मार्कशीट आपको शेयर कर भी दी हो और कुछ ने ना भी करी हो और बोल रखा होगा कि कुछ टाइम बाद, क्योंकि वो उसमें इंटरनल असेसमेंट और प्रैक्टिकल के मार्क्स हो सकता है कि उसमें इंक्लूड करे। लेकिन अब ढेर सारे बच्चों के मन में क्वेश्चन आ रहा है कि सर टर्म वन में मेरे मार्क्स कम रह गए, टर्म वन में सर मुझको थर्टी मार्क्स मिले, थर्टी टू मिले या थर्टी, ट्वेंटी एट मिले हैं, या कोई कह रहा है कि सर मुझको थर्टी नाइन मिल गए हैं, मेरा तो बहुत ही अच्छा आया है। तो मतलब कि बच्चों अब टर्म वन के मार्क्स का क्या इफेक्ट पड़ने वाला है आपका फाइनल में, उसके बारे में बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट है। किसी भी बच्चे को समझ में नहीं आ रहा कि सर इन मार्क्स के बेसिस पर क्या डिसाइड होने वाला है। क्या जिसने टर्म वन में अच्छा स्कोर किया है टर्म टू में भी उसको इवेल्युएट किया जाएगा, या फिर टर्म वन में जो मार्क्स आए हैं क्या उसके बेसिस पर टर्म टू में भी आपको मार्क्स मिलेंगे, क्या 50-50% वेटेज है? ऐसा कुछ बहुत सारी ढेर सारी बातें हर जगह बच्चे आपस में कर रहे हैं और उनके ये डाउट कोई क्लियर नहीं कर पा रहा। तो बच्चों सीबीएसई ने इस चीज को समझते हुए एक इंपॉर्टेंट सर्कुलर आपका इलेवेंथ ऑफ मार्च को बच्चों अनाउंस किया। जी हां, इलेवेंथ ऑफ मार्च को एक स्पेशल सर्कुलर आया जिसमें उन्होंने स्पेशली टर्म वन के रिजल्ट पर बात करी कि भाई इस रिजल्ट का क्या मतलब है और इससे क्या-क्या चीजें डिसाइडेड होंगी और आपको किसी भी अफवाहों में पड़ने की जरूरत नहीं है। जैसे कि सबसे पहले तो सीबीएसई ने भाई ये बोल दिया कि हम भाई किसी को रिजल्ट नहीं देने वाले, हम इस रिजल्ट को आपका ऑनलाइन अपनी वेबसाइट पर अपलोड नहीं करेंगे। तो सीबीएसई ने किया कि भाई the board is informing the school only about the theory performance, यानी कि बोर्ड स्कूल को थ्योरी परफॉर्मेंस के बारे में बताएगा। ठीक है बच्चों, about the theory performance of their student of class 10th in a collective manner, hence the performance of individual student will not be available on the website. यानी कि वेबसाइट पर हर एक स्टूडेंट की इंडिविजुअल परफॉर्मेंस अवेलेबल नहीं होगी। दूसरा, the information about the performance of student is based on the performance of the student uploaded by the school in the subject to, in the subjects where the assessment was not done by the school. Performance based on the scanning of OMR sheet is being communicated to the school. यानी कि अभी इसमें कुछ भी प्रैक्टिकल के इंटरनल असेसमेंट कोई भी मार्क्स इंक्लूड नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपके ओएमआर सीट के बेसिस पर जो मार्क्स आपके बने वो शेयर किए गए। ठीक है बच्चों, अगर अगर नेक्स्ट में बच्चों यहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। In case the student missed their term 1 exam due to COVID और because of the participation in national international sports olympiad other things, यानी कि आप किसी ओलंपियाड वगैरह में अगर, थोड़ा सा इसको मैं छोटा कर देता हूं, एक सेकेंड, चलिए I think दिख तो रहा ही होगा, ठीक है। तो किसी भी वजह से अगर आप पेपर नहीं दे पाए, their final performance will be assessed based on performance in term 2 examination. यानी कि हो सकता है कि आप में से कुछ बच्चे ऐसे भी हो जो टर्म 1 नहीं दे पाए हो, ठीक है। यानी कि आप समझने की कोशिश करना कि जो बच्चे टर्म 1 किसी भी रीजन की वजह से, यानी कि कोविड नाइनटीन हो रखा था जिस वजह से वो एग्जाम नहीं दे पाए, या फिर हो रखा था कि भाई आपका कोई इंटरनेशनल ओलंपिक, कोई इंटरनेशनल कोई कंपटीशन था, जैसे कि स्पोर्ट्स था, कुछ भी था, अगर आप किसी वजह से एग्जाम नहीं दे पाए तो बच्चों ऐसी कंडीशन में टर्म 2 के परफॉर्मेंस पर, है ना, यानी कि टर्म 1 के परफॉर्मेंस उस पर कोई अफेक्ट नहीं डालेगी। यानी कि अगर कोई बच्चा कोविड की वजह से नहीं दे पाया था पेपर तो उसकी परफॉर्मेंस अभी भी डिग्रेड नहीं हुई है, वो टर्म 2 के थ्रू अपनी ओवरऑल परफॉर्मेंस को बहुत अच्छा बना सकता है, ठीक है। तो मतलब कि यहां से एक बात और समझ में आ रही है कि अगर टर्म 1 के बेसिस पर आपके मार्क्स अफेक्ट नहीं करने वाले, यानी कि टर्म 1 के बेसिस पर यह नहीं होगा कि कोई स्टूडेंट ना तो फेल होने वाला है ना ही पास होने वाला है। इसका मतलब साफ है बच्चों सीबीएसई का कि टर्म 2 में जो भी मार्क्स तुम स्कोर करोगे, टर्म 2 के मार्क्स सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। अभी इस बात को लेकर के कुछ नहीं बताया कि टर्म 1 का 20% लेना है या टर्म 2 का 80%, ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी सीबीएसई ने बोला इस पर कोई बातचीत नहीं करेंगे, सब कुछ टर्म 2 का रिजल्ट होने के बाद, एग्जाम होने के बाद फाइनल बातचीत उस पर करी जाएगी, ठीक है बच्चों। चलिए okay, now being term 1 only, no marksheet cum passing certificate is being issued now. कोई भी आपके पास मार्कशीट इशू नहीं होगी, ठीक है बच्चों, मतलब कि no marksheet cum passing certificate. हाँ, आपका मतलब कि वहां पर मार्कशीट बोले या पासिंग सर्टिफिकेट बोले, वो आपको यहाँ पर, और no marksheet cum passing certificate is being issued now. कोई भी मार्कशीट और पासिंग सर्टिफिकेट यहाँ पर सीबीएसई की तरफ से इशू नहीं होगा, स्कूल से इशू कर सकते हैं आपको, सीबीएसई ऑफिशियली इसको नहीं करने वाली। Only one marksheet cum passing certificate will be issued after term 2, यानी कि टर्म 2 के बाद ही सीबीएसई बोर्ड आपको एक मार्कशीट पासिंग सर्टिफिकेट आपको देगा। यानी कि टर्म 1 का कोई भी मार्कशीट आपको सीबीएसई नहीं देने वाला, वो स्कूल से बना करके परफॉर्मेंस बना करके आपको दे दी जाएगी। ये लीजिए आपका रिपोर्ट कार्ड है, रखो और अच्छे से पढ़ाई करो। बट सीबीएसई आपको टर्म 2 का रिजल्ट आने के बाद फाइनल बना करके ही आपको वहां पर देने वाली है। उसके अलावा बच्चों, the address the difficulty level between the two sets. अब कई सारे बच्चों के मन में ये क्वेश्चन था कि सर किसी कोई कह रहा था कि सर टर्म 1 हमारा इजी आया था, कोई कह रहा, सॉरी, कोई कह रहा था कि सर सेट 1 इजी था, सेट 2 डिफिकल्ट था, है ना। ऐसे बहुत सारे बच्चों के डाउट आए थे, ठीक है, कि सर एक सेट पेपर बहुत आसान आया था, एक सेट पेपर बहुत डिफिकल्ट आया था। तो इस पर भी सीबीएसई ने फोकस किया और बोला है to address the difficulty level between two sets of question paper in term 1 examination, needful action will be taken at the time of preparation of the final result. Final result के टाइम पर यह देखा जाएगा कि अगर ऐसा था कि टर्म 1 में आपका एक सेट इजी था, दूसरा डिफिकल्ट था, तब भी वहां पर उस कंडीशन में जो भी एक्स्ट्रा मार्क्स होंगे, जो भी एग्रीगेट मार्क्स मिलने होंगे, वो सब एक्शन आपका फाइनल रिजल्ट प्रिपरेशन के दौरान पर किया जाएगा आपका। The weightage of term 1 and term 2 will be decided at the time of declaration of term 2, यानी कि अभी भी टर्म 1 का कितना वेटेज है, टर्म 2 का कितना वेटेज है, ये कुछ अभी डिसाइडेड नहीं है। ये सब कुछ डिसाइड होगा कब, आपका टर्म 2 एग्जामिनेशन के बाद। यानी कि अगर आप देखो, अगर आप ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्व करो तो आप देख पा रहे हो कि सारा का सारा फोकस इस बात पर आ चुका है कि टर्म, टर्म 2 की परफॉर्मेंस क्या है। सीबीएसई खुद बोल रहा है कि भाई टर्म 1 दे लिया ना, बस ठीक है, खुश हो जाओ, अच्छी बात है, तुमने बढ़िया स्कोर किया, लेकिन अपना पूरा गोल टर्म 2 पर रखना, क्योंकि मैं सब कुछ जो करने वाला हूं वो टर्म 2 को सेंटर में रख करके, क्योंकि टर्म 2 आपका रिटर्न होगा, वहां पर सब कुछ होगा, तो आपको सेंटर में रख करके वहां पर चेकिंग होगी। टर्म 1 भी इंपॉर्टेंट रहा है, लेकिन टर्म 2 पर सेंटर फोकस रखा जा रहा है, मतलब कि टर्म 2 पर बहुत अच्छे से ध्यान देना है, ठीक है बच्चों। Result of class 10 will be declared only after term 2 examination, पूरा रिजल्ट टर्म 2 के बाद डिक्लेयर होगा, ठीक है बच्चों। और उसके बाद जिसके भी कंपार्टमेंट आ रहे हैं, टर्म 1 के बेसिस पर कोई पास और फेल नहीं हो रहा, लेकिन टर्म 2 में अगर कंपार्टमेंट वगैरह कुछ भी आती है तो उसकी प्रोसेस आपकी आगे पर होती जाएगी। No examination centre will be change, कोई भी एग्जामिनेशन सेंटर आपका चेंज नहीं होगा, किसमें बच्चों, टर्म 2 के लिए। यानी कि जो आपका सेंटर था टर्म 1 के टाइम पर, वही सेंटर आपके टर्म 2 पर भी आगे पर बढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों ये सारी चीजें यहां पर बताई गई हैं। मैंने आपको सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे वो सब आपको बता दिए हैं, ठीक है। मतलब आपको समझ में आ गया ना कि भाई सीबीएसई ने यही आ-, एक तरीके से बोला है कि भाई टर्म 1 आपका अच्छा गया है या बुरा गया है, उस चीज को थोड़ा सा अब आप स्किप करो, क्योंकि अभी उसको पकड़ करके कोई फायदा नहीं है। और सीबीएसई खुद भी इस पर कुछ बोलना नहीं चाह रहा कि टर्म वन का 50% है या टर्म टू का 50% है, कुछ भी नहीं बोलना चाह रहा, ठीक है। वो सब समझता है कि टर्म वन के टाइम पर सिचुएशन क्या थी, कुछ बच्चों ने अच्छा किया, अब सोचो कुछ बच्चे तो पेपर ही नहीं दे पाए थे, तो इसका मतलब है कि टर्म वन सब कुछ डिसाइड नहीं करेगा। हाँ, हो सकता है कि आपका एवरेज स्कोर में कुछ हेल्प करे या कुछ मदद करे, वो बात की बात है, बट अभी पूरा का पूरा फोकस टर्म टू पर आपका होना चाहिए, ठीक है बच्चों। तो टर्म टू पर पूरा फोकस लेकर के आ जाइए। और चलिए, तो इसीलिए बच्चों यहां पर यही चीज मैं आपको समझाना चाह रहा था कि no matter what you did, आपका कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने पहले क्या किया। टर्म वन में हो सकता है कि कुछ बच्चों ने परफॉर्मेंस बहुत अच्छी की थी, मैंने खुद भी पढ़ाया है, बच्चों ने, ढेर सारे बच्चों ने लगातार मेहनत करी थी, बट ठीक है, आपकी मेहनत वेस्ट नहीं गई है, वो आपके लिए हेल्पफुल होने ही वाली है, उसका भी आपको रिजल्ट में मिलेगा। और अगर इन केस में आपसे अच्छा परफॉर्मेंस नहीं हो पाया तो इसलिए भी दुखी मत हो, टर्म टू में आपने अच्छा अगर कर लिया तो वो, अगर मैं बात करूं, वो आपकी मार्कशीट में रिफ्लेक्ट होगा और आपके स्कोर को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है बच्चों। चलिए ओके, इसलिए बच्चों फोकस रहो और टर्म टू पर पूरी तरीके से सेंटर हो जाओ। टर्म वन के चक्कर में छोड़ो, स्कूल को जब मार्कशीट देना होगा देगा, दस बार स्कूल के चक्कर काटने की भी जरूरत नहीं है कि सर स्कूल से मार्कशीट नहीं मिली, यार जब देना होगा ना वो खुद बुलाएंगे, खुद दे देंगे, इतना परेशान मत हो, ठीक है। एक बार पूछ लिया है, बेफिक्र रहो, क्योंकि सब कुछ एवेल्यूएशन टर्म टू के बाद होना है, तो भूल जाओ कि अभी क्या है, सारा का सारा फोकस यहां पर रखो, दिन रात इस पर एक कर दो, ठीक है बच्चों। चलिए, तो अब इसके लिए आपका टर्म टू के स्पेशल प्रिपरेशन के लिए क्रैश कोर्स भी आपके लिए लॉन्च कर दिया है, जो कि 6:45 पीएम पर आपके मैथ्स की क्लास है और 8:15 पीएम पर आपके साइंस की क्लास। यहां पर फ्राइडे और सैटरडे को 6:45 पीएम पर आपकी सोशल साइंस की होगी और यहां पर 8:15 पीएम पर इंग्लिश की होगी। मतलब कि दो क्लासेस है बच्चों जो आपकी टाइम टेबल के अकॉर्डिंग है, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग आपको क्लास को ज्वाइन करना है, समझ गए बच्चों। और रेगुलरली आप क्लास में आइए, मैथ, साइंस, सोशल साइंस और इंग्लिश, ये चार सब्जेक्ट आपके जबरदस्त तरीके से प्रिपरेशन हम क्रैश कोर्स में करवाने वाले हैं, तो टेंशन लेने की बात नहीं है, छोड़ो चिंता और जुड़ जाओ पढ़ाई पर, ठीक है बच्चों। चलिए, तो I hope आप समझ चुके हैं और रेगुलरली हमारे साथ जुड़े रहिए और कोई भी अपडेट चाहिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करिएगा, ठीक है। सारी लेटेस्ट अपडेट आपको इस सीबीएसई 9 10 वाले चैनल पर मिलती रहेगी, तो हमसे लगातार जुड़े रहें। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनके मन के भी डाउट क्लियर हो और वो भी टर्म टू पर स्पेशल फोकस कर सके बच्चों। चलिए, तो मिलते हैं बच्चों इसी तरह अपनी रेगुलर क्लासेस में, तब तक के लिए गुड बाय।